सो गाइस, आप लोगों में से मेरे बहुत सारे भाई लोग का ये सवाल था, ये कमेंट था कि भाई Punjab national bank में अपना mobile number kaise रजिस्टर करें, कैसे लिंक करें online बिना बैंक जाए अपने मोबाइल से ही। जबकि कुछ लोग का यह भी सवाल था कि भाई अपना mobile number online kaise चेंज करें, कैसे बदलें, अगर पहले से कोई दूसरा mobile number लिंक है तो उसके जगह पर नया mobile number kaise लिंक करें। तो आज के इस वीडियो में आप लोग को डिटेल से बताने वाला हूं। अगर आप लोग के मन में कुछ इस तरीके का सवाल है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में आप लोगों के सारे के सारे सवालों का जवाब मिलने वाला है। तो बेसिकली देखिए, कई प्रोसेस आप लोगों को यूट्यूब पर मिल जाएंगे जिसमें आप लोगों को जो है कि कस्टमर केयर में कॉल करके बताया जाता है कि आप कस्टमर केयर में कॉल करके अपना mobile number लिंक करवा सकते हैं, जुड़वा सकते हैं, या फिर पहले से कोई दूसरा mobile number लिंक है तो उसे आप लोग चेंज करवा सकते हैं। लेकिन मैं आप लोग बता दूं कि ये जो online वाला जो प्रोसेस है, online वाला जो सिस्टम है कि आप लोग जो है कि कस्टमर केयर में कॉल करके अपना mobile number लिंक कराओ, रजिस्टर कराओ, तो भैया ये अब 2024 में नहीं चलता है, ठीक है। ये पहले चलता था 2015-16 में, यह देखिए 2024 चल रहा है भैया। वो पहले ज़माना कुछ और था और आज का ज़माना कुछ और है, समझे। तो देखो भाई, आज के समय में अगर आप लोग ये सोचो कि भाई मैं कस्टमर केयर में कॉल करके अपना mobile number जो है कि लिंक करा लूँ, रजिस्टर करा लूँ, या फिर दूसरा mobile number बदलवा लूँ, तो ये पॉसिबल नहीं है। क्योंकि देखो भाई, आज के समय में आपका mobile number कोई भी 10 मिनट के लिए आपका मोबाइल ले सकता है और भाई आप जो है कि कॉल करके अपना नंबर जो है जुड़वा सकता है। तो ऐसे चक्कर में आप लोगों को नहीं पड़ना है, ठीक। ये प्रोसेस फेल है। अब दूसरे में लोगों का ये कहना है कि भाई आप लोग मोबाइल बैंकिंग के जरिए अपना online mobile number रजिस्टर कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए, मैं मेरे पास यहाँ पर है pnb One application का यूजर आईडी पासवर्ड मैंने ओपन करके रखा है, pnb One का मोबाइल बैंकिंग ऐप। और इसमें अब हम लोग देखेंगे कि कैसे online mobile number लिंक कर सकते हैं, आप लोग कैसे रजिस्टर कर सकते हैं, ठीक है, तो या फिर कैसे बदल सकते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, आपके सामने कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड आएगा जिसमें आप लोग का my profile दिख जाएगा। तो my profile पर क्लिक करेंगे, ठीक। My profile पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, जिसमें आप लोगों को यहाँ पर देख सकते हैं कि जो है कि अकाउंट निकनेम या फिर अकाउंट एक्सेस यहाँ पर चेंज करने के लिए बोल रहा है, सेट लिमिट या फिर पिन, टी पिन, पासवर्ड वगैरह चेंज करने के लिए बोल रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आप लोग एक चीज़ नोटिस कीजिए कि कहीं पर mobile number लिंक करने के लिए नहीं बोल रहा है, ठीक है। कहीं पर भी mobile number लिंक करने का ऑप्शन आप लोगों को नहीं दे रहा है या फिर चेंज करने का ऑप्शन नहीं दे रहा है, ठीक। तो ये pnb One है यानी मोबाइल बैंकिंग। इसके अलावा आप लोग को कहीं पर भी mobile number लिंक करने या फिर रजिस्टर करने या फिर चेंज करने का ऑप्शन नहीं आता है। यानी कि ये जो online प्रोसेस लोग बताते हैं कि भाई आप मोबाइल बैंकिंग से कर सकते हो, इंटरनेट बैंकिंग से, तो भाई ये भी देखो पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो ये भी तरीका फेल हुआ, मतलब आप लोग ना ही कस्टमर केयर में कॉल करके mobile number लिंक कर सकते हो, ना ही रजिस्टर कर सकते हो, और ना ही आप लोग मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग के द्वारा mobile number लिंक कर सकते हो, ना ही बदल सकते हो, ठीक है। ये देखो दोनों के दोनों तरीका फेल हो गए। अब एक और तरीका देखते हैं, और यह देखिए लास्ट तरीका है और सबसे बेस्ट तरीका है और सबसे सक्सेसफुल तरीका है, ठीक है। ये है ऑफलाइन प्रोसेस। देखो भाई, online आज के समय में कुछ नहीं हो पाएगा, क्योंकि इतना ज़्यादा सिक्योरिटी आज के समय में हो चुका है कि आप लोग जो है कि mobile number किसी का भी लिंक नहीं कर पाओगे, ठीक है। किसी का भी आप लोग किसी भी बैंक में लिंक नहीं कर पाओगे online, ठीक है। ये इतना ज़्यादा सिक्योरिटी को देखते हुए ऐसा सिस्टम लागू किया गया है, ठीक।
तो ये देखो online तो नहीं हो पाएगा, अब आप लोग को ऑफलाइन करना होगा। ऑफलाइन में कैसे करेंगे, आप लोग को सिम, सिंपली यहाँ पर लिखेंगे P N B K Y C form, ठीक है। जैसे आप लोग इसे सर्च करेंगे तो ये फॉर्म आ जाएगा आपके सामने। यहाँ से इसे डाउनलोड कर लेंगे और जैसे डाउनलोड करेंगे तो इसमें कुछ डिटेल फिलअप करने के लिए बोलता है, जिसमें आप लोग को कस्टमर आईडी, अपना अकाउंट नंबर देना रहता है। अगर कस्टमर आईडी नहीं पता है तो कोई दिक्कत नहीं है, अकाउंट नंबर दे दीजिए, काम हो जाएगा। इसके बाद अब आप लोग को mobile number कहाँ पर देना पड़ता है, यहाँ पर ये देख रहे हैं ना, mobile number लिखा हो, mobile number, email ID, यहाँ पर mobile number दो, एक फ़ोटो लगाओ, अपना साइन इन करो, डेट लिखो यहाँ पर, ले आकर के ब्रांच का ऑफिस लिख करके जाके जमा कर दो, ठीक है भैया। दो तीन दिन में आपका mobile number अपडेट हो जाएगा, लिंक हो जाएगा और आप लोगों को चेंज हो जाएगा, आप लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। रही बात online प्रोसेस, तो online प्रोसेस आज कहीं भी एग्जिस्ट नहीं करता है, चाहे Punjab national bank हो चाहे दूसरे बैंक हो, ठीक है। online के चक्कर में आप लोग को नहीं पड़ना है, समय बर्बाद नहीं करना है। तो I hope कि आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से सच्चाई के बारे में पता चला होगा। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना और हम लोग मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में भाई एक नए जो है कि धड़ाकेदार वीडियो के साथ।